नमस्कार विद्यार्थियों, मैं Dr Kavita Choudhary, सहायक आचार्य भूगोल, श्री राधेश्याम आर मोरारका राजकीय महाविद्यालय झुंझुनू। एमए फाइनल में क्लाइमेटोलॉजी एंड ओशनोग्राफी, जलवायु विज्ञान एवं समुद्र विज्ञान में आज का हमारा जो टॉपिक है वह है महासागरीय निक्षेप, ओशियन डिपॉजिट्स। इसे जैसे कि आप भूआकृतिक विज्ञान में जियोमॉर्फोलॉजी में पहले भी पढ़ चुके हैं कि नदियाँ अपरदन का कार्य करती है, परिवहन का कार्य करती है, फिर निक्षेप का कार्य करती है। मतलब नदियाँ किसी स्थलाकृति का निर्माण करती हैं तो सबसे पहले अपरदन होता है, उसके बाद परिवहन होता है और फिर निक्षेप। इसी तरह से महासागरों में भी जो महासागरीय लहरें हैं वो निक्षेप का निरंतर कार्य करती रहती हैं। महासागरीय नितल मतलब महासागर का धरातल, जो महासागर में आंतरिक धरातल है उसे कहेंगे महासागरीय नितल। महासागरीय नितल पर अवसादों के जमाव को महासागरीय निक्षेप कहा जाता है। यहाँ वार्मर ने महासागरीय निक्षेपों की तुलना थल पर प्राप्त होने वाले मृदा के विस्तार से की है। जिस तरह की आप स्थल भाग पर मृदा का विस्तार देखते हैं, वैसे ही उसी तरह से महासागरीय नितल पर जो जमाव पाए जाते हैं अवसादों के, उन्हें हम महासागरीय निक्षेप कहते हैं। सर्वप्रथम मरे नामक वैज्ञानिक ने अठारह में चैलेंजर अभियान के तहत महासागरीय निक्षेपों पर शोध पत्र जारी किया। पुनः उन्नीस सौ अड़सठ के दशक में ग्लोमर चैलेंजर अभियान में महासागरीय निक्षेपों के संदर्भ में जानकारियाँ प्राप्त की गई। उन्नीस सौ छियानवे में JODES joint oceanographic investigation for deep earth sampling अभियान में महासागरीय निक्षेपों के संदर्भ में अनेक रहस्य उद्घाटित किए। यह निष्कर्ष निकाला गया कि महासागरीय निक्षेप 500 मिलियन से 5 मिलियन वर्ष तक पुराने हैं। महासागरीय कटकों से दूर जाने पर अवसादों का जमाव मोटा होता है तथा पुराने अवसाद प्राप्त होते हैं। महासागरीय कटक बिल्कुल महासागर के मध्य में स्थित वे नुकीले भाग हैं जहाँ निरंतर विस्तार हो रहा है महासागर का। तो अगर आप अगर महासागरीय नितल की बात करें तो महासागरों के बिल्कुल मध्य में महासागरीय कटक पाए जाते हैं। आप जैसे जैसे इन कटकों से दोनों तरफ चलते हैं, दूर जाते हैं, तो अवसादों का जमाव मोटा होता जाता है और जैसे जैसे आप कटक, जितना कटक के नज़दीक होंगे वहाँ के जो जमाव होंगे वो नवीन ज्वालामुखी लावा से निर्मित होंगे और जैसे जैसे हम कटकों से दूर जाते हैं जो अवसाद होंगे वो पुराने अवसाद होते जाएंगे। महासागरीय निक्षेप से तात्पर्य महासागरीय नितल पर स्थित ढीले व भंगुर अवसादों से है जो असंगठित रूप में होते हैं, जो कि नितल पर प्रवर की भांति मग्न तटों से लेकर महासागरीय कटक के शीर्ष तक फैले होते हैं। ये जैविक, भौतिक तथा रासायनिक क्रियाओं के उत्पाद हैं तथा इनमें थल से प्राप्त, जल से उत्पन्न तथा ब्रह्मांडीय कण तथा जैविक पदार्थ मिश्रित होते हैं। इनकी महत्ता इस अर्थ में महत्वपूर्ण है कि ये ब्रह्मांडीय उत्पत्ति के रहस्यों को, पृथ्वी पर जीव उत्पत्तियों के रहस्यों को तथा भूगर्भिक क्रियाओं पर प्रकाश डालते हैं। अब हम बात करते हैं इन महासागरीय निक्षेपों के स्रोतों के बारे में। तो महासागर में पाए जाने वाले अवसाद मुख्य रूप से तीन स्रोतों से प्राप्त होते हैं। पहला है स्थलीय या भूमिज स्रोत। स्थलीय या भूमिज स्रोत में नदियाँ अपने साथ जिस ढीले अवसादों का जमाव करके लाती हैं, वो किनारों पे जमाव हो जाता है और महासागरीय लहरें उन्हें निरंतर महासागर की तली में जमाव करते रहते हैं। उसके बाद दूसरा है ज्वालामुखी का उद्भेदन। जब महासागरीय क्षेत्रों में आंतरिक नितल वाले भागों में ज्वालामुखी उद्भेदित होते हैं तो उनके साथ जो लावा उत्पन्न होता है, लावा धरातल पर आता है, महासागरीय नितल पर आता है, वो जब जमाव होता है उसका तो उससे भी महासागरीय निक्षेपों की प्राप्ति होती है। और तीसरा है सागरीय जीव एवं वनस्पतियाँ। महासागर में रहने वाली जीव एवं वनस्पतियाँ भी महासागरीय निक्षेपों को प्रभावित करते हैं या उनके प्रमुख स्रोत हैं। इन इन तीनों प्रकार के स्रोतों से मतलब स्थलीय या भूमिज स्रोत, दूसरा ज्वालामुखी, तीसरा सागरीय जीव एवं वनस्पतियों से कई प्रकार के कार्बनिक, अकार्बनिक, चूनायुक्त, सिलिकायुक्त आदि अवसाद प्राप्त होते हैं। अब हम बात करते हैं महासागरीय निक्षेपों के वर्गीकरण की। तो महासागरीय तली के निक्षेपों का उनके स्रोत के आधार पर निम्न प्रकार से वर्गीकरण किया जाता है। सबसे पहले है स्थलीय या भूमिज निक्षेप। स्थलीय या भूमिज निक्षेप मतलब जो आपको स्थल से प्राप्त होते हैं वे निक्षेप हैं। इसमें धरातलीय भाग पर अपक्षय की क्रिया के कारण चट्टानों में विघटन तथा वियोजन होता है, जिस कारण चट्टानें बारीक से लेकर बड़े बड़े टुकड़ों में टूटकर बिखर जाती है। इन्हें भूमिज पदार्थ कहते हैं। अपरदन के कारण नदी तथा पवन इन पदार्थों का परिवहन करके इन्हें महासागरों में जमा करना प्रारंभ कर देती हैं। इन पदार्थों के आकार में भिन्नता के कारण इनके निक्षेपण में भिन्नता पाई जाती है। अर्थात बड़े बड़े पदार्थ तट के पास जमा होते हैं तथा गहराई पर जाने पर इनका आकार घटता जाता है। कणों के कारण उनकी बनावट तथा रासायनिक संगठन के आधार पर भूमिज पदार्थों को निम्न प्रकारों से विभक्त करते हैं। सबसे पहले है बजरी। तो बजरी के अंतर्गत कणों का आकार दो से दो सौ छप्पन मिलीमीटर व्यास वाला होता है। ये पदार्थ इतने बड़े होते हैं कि इनका निक्षेप सागर तट के पास मग्न तट पर ही हो जाता है। इन पदार्थों का आधार आयात नदियों द्वारा होता है। दूसरा है रेत। एक मिलीमीटर से एक बटा सोलह मिलीमीटर व्यास वाले कणों को रेत कहा जाता है। रेत का निर्माण भी धरातल से चट्टानों के विघटन से होता है, जिसे नदियाँ तथा पवन सागरों में लाकर जमा कर देती हैं। तीसरा है सिल्ट, मृत्तिका तथा पंख। एक बटा सत्रह मिलीमीटर से एक बटा दो सौ छप्पन मिलीमीटर व्यास वाले कणों को सिल्ट तथा एक बटा दो सौ सत्तावन मिलीमीटर से एक बटा आठ हज़ार एक सौ बयानवे मिलीमीटर व्यास वाले कणों को मृत्तिका कहते हैं। पंख के कण मृत्तिका से भी छोटे होते हैं। मृत्तिका तथा पंख का निक्षेप शांत जल में होता है। मरे ने पंख को रंग रंग के आधार पर तीन प्रकार में विभक्त किया है, जिसमें पहला है नीली पंख। लोहे के सल्फाइड तथा जैविक तत्वों से युक्त चट्टानों के विघटन से प्राप्त पदार्थों से नीली पंख का निर्माण होता है।
जो कि प्राय जलमग्न तटों पर गहरे भागों में पाई जाती है। इसका वास्तविक रंग नीलापन लिए हुए हुए काला होता है तथा चूने का अंश पैंतीस प्रतिशत होता है। दूसरा है लाल पंख। लोहे के ऑक्साइड से युक्त चट्टानों के विघटन से प्राप्त पदार्थों के जमाव से लाल पंख का निर्माण होता है। इसमें कैल्शियम कार्बोनेट का प्रतिशत बत्तीस परसेंट होता है। तीसरा है हरी पंख। नीली पंख के सागरीय रासायनिक अपक्षय के कारण, रंग परिवर्तन के कारण हरी पंख का निर्माण होता है। इसमें पोटेशियम का सिलिकेट तथा लोहा पाया जाता है। जो तीसरा है वो है, दूसरा है आपका ज्वालामुखी पदार्थ तथा निक्षेप। ज्वालामुखी के उद्गार से प्राप्त पदार्थों का निक्षेपण सागरों में दो स्रोतों से होता है। प्रथम है धरातलीय भागों पर ज्वालामुखी के उद्गार से प्राप्त पदार्थों में विघटन होने से उनका आकार बारीक हो जाता है तथा वे पवन द्वारा उड़ाकर सागर में ले जाए जाते हैं। वर्षा का जल भी इन्हें नदियों के सहारे सागर में पहुंचाता है। दूसरा है महासागरों के अंतर्गत ज्वालामुखी के उद्भेदन के कारण ज्वालामुखी पदार्थ सीधे सागरों में जमा कर दिया जाता है। इसका रंग भूरा तथा काला होता है। जो तीसरे हैं वो हैं जैविक पदार्थ तथा निक्षेप। इसके बारे में हम बात करते हैं जैविक पदार्थ और निक्षेप। महासागरों में जहाँ जीवों के विकास के लिए उपयुक्त दशाएँ पाई जाती हैं, वहाँ इनका विकास होता है। गर्म सागरों में विशेष रूप से विकसित होते हैं। सागरीय जीव जंतु वनस्पति के अवशेष सागर तली में जमा होते रहते हैं, जिनमें चूने की प्रधानता होती है। कुछ जीवों के खोल सिलिका से भी निर्मित होते हैं। इस प्रकार इन जीवों के जमाव उथले सागर व गहरे सागर में होते रहते हैं, जिन्हें दो भागों में बांटा गया है। पहला है तट तलवासी या नैरेटिक पदार्थ। सागरों में मिलने वाले जीव जंतुओं के अवशेष से प्राप्त पदार्थों को नैरेटिक पदार्थ कहते हैं। इनका जमाव मुख्य रूप से महाद्वीपीय मग्न तटों पर पाया जाता है, जिनके ऊपर प्राय भूमि जमाव का आवरण पाया जाता है। इसके अंतर्गत मोलस्क जीव के कोष्ठ तथा टुकड़े, रेडियो रेडियोलेरिया रेडिटोलेरिया के अस्थिपंजर तथा स्पंज की कंटिका, चूना प्रधान एवं अम्ल प्रधान वनस्पति के अवशेष को सम्मिलित किया जाता है। दूसरा है अगाध सागरस्थ या पेलेजिक पदार्थ। इसके अंतर्गत अगाध सागर में मिलने वाले शैवाल से निर्मित पदार्थों को सम्मिलित किया जाता है। वास्तव में पदार्थ पंख के रूप में पाए जाते हैं, जिन्हें ऊज कहा जाता है। चूना और सिलिका की मात्रा के आधार पर इन्हें दो प्रकारों में विभक्त किया है। पहला है चूना प्रधान ऊज। चूने के अंश की अधिकता के कारण यह पदार्थ अधिक गहराई पर नहीं पाए जाते, क्योंकि ये शीघ्र ही घुल जाते हैं। इनकी स्थिति 1000 से 2000 फैदम के बीच महासागरों की तली पर पाई जाती है। प्रमुख जीव के आधार पर चूना प्रधान ऊस को पुनः दो उपविभागों में बांटा गया है। पहला है टेरापोड। महत्वपूर्ण मोलस्क जीव टेरापोड द्वारा इस ऊज का निर्माण होता है, जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट 80 परसेंट पाया जाता है। यह ऊज 300 से 1000 फैदम के बीच पाई जाती है। इसकी स्थिति मुख्य रूप से मूँगे वाले क्षेत्रों में अधिक पाई जाती है। दूसरा है ग्लोबिजेरेना ऊज। इसका निर्माण मुख्य रूप से चूना प्रधान ग्लोबिजेरेना जीव के कोष्ठ से होता है।
इसका रंग दूधिया सफ़ेद होता है, परंतु इसके अलावा इसका रंग नीला, भूरा, पीला, हरा भी हो सकता है। इसकी रासायनिक संरचना में कैल्शियम पैंसठ परसेंट तक पाया जाता है। ये तो थी चूना प्रधान दो ऊज, टेरापोड और ग्लोबिजेरिना। अब है सिलिका प्रधान ऊज। सिलिका अंश की अधिकता के कारण इसे सिलिका युक्त ऊज कहते हैं। चूने की कमी के कारण यह ऊज जल्दी घुलती नहीं है, अतः ठंडे तथा गर्म दोनों प्रकार के सागरों में अत्यधिक गहराई तक पाई जाती है। इसका।